जो भी बच्चे अगर 90 प्लस मार्क्स मतलब 100 मार्क्स के आसपास भी अगर आप गेन किए हो, ठीक है, 100 मार्क्स के आसपास अगर आप गेन किए हो, तब जाकर के आपको इजीली उसके अंदर क्या मिल सकता है, सीएससी IT जैसा ब्रांच आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने 100 से हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्क वर्सेस रैंक के बारे में, जो कि वीडियो बहुत ही डिमांडिंग था कि WBJEE 2024 के लिए एक्सपेक्टेड मार्क वर्सेस रैंक क्या बनने वाला है, कितने मार्क्स में हमें कितना रैंक मिलने वाला है। एंड इसी तरीके से हम एक नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर के आने वाले हैं रैंक वर्सेस कॉलेज का। तो आज आप लोगों का ये कंफर्म हो जाएगा कि आप जो अटेम्प्ट किए हो, जितना मार्क्स आ रहा है उसके हिसाब से आपको कितना रैंक आ सकता है। एंड then फिर आप गेस कर सकते हो कि आपको कौन कौन सा कॉलेज के अंदर कौन कौन सी ब्रांचेज आपको मिलने की चांसेस है, ठीक है। तो इस कारण से आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखना, जहां भी किसी भी टाइप का दिक्कत आए तो आप कमेंट करके जरूर पूछना। और जो भी बच्चे चैनल पर नए हो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और इसी टाइप के इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप चाहो तो हमारे WhatsApp group and Telegram group को भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जो बच्चे काउंसलिंग कराना चाहते हैं, पेड काउंसलिंग कराना चाहते हैं या फिर Free Counselling कराना चाहते हैं, दोनों ही बच्चे नीचे दिए गए google form को फिल करें एंड काउंसलिंग सेशन के लिए वो ज्वाइन हो, ठीक है। आपको काउंसलिंग के अंदर पूरा का पूरा हेल्प किया जाएगा हमारे टीम के द्वारा। तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहला बात, अगर हम मार्क वर्सेस रैंक की बात करें तो 151 से लेकर के 50 तक का जो रैंक है वो कितने मार्क्स पर आपको देखने को मिल जाएगा, तो वो आपको ग्रेटर देन 150 मार्क्स, 150 टोटल। देखो 200 मार्क्स का, 200 मार्क्स का आपका क्या रहता है, पेपर रहता है, ठीक है। 200 मार्क्स का टोटल पेपर रहता है, जिसके अंदर 100 मार्क्स मैथ्स का होता है एंड 100 मार्क्स आपका क्या होता है, 100 मार्क्स मैथ का होता है, और ये 100 के अंदर फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री होता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, ठीक है, ये जो चीज़ है इसमें अगर 150 मार्क्स से ऊपर का अगर आप स्कोर कर रहे हो तो आपकी जो रैंक है वो 1 से लेकर के 50 तक आ सकती है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं 140 से 145 रैंक पर हमें कितना रैंक, 140 से 145 मार्क्स पर हमें कितना रैंक मिल जा सकता है, तो आपका 50 से लेकर के 150 के अंदर तक आपको रैंक मिल सकता है, 140 से लेकर के 155 तक, ठीक है। 130 से 139 तक आपको कितना, 150 से 250 रैंक के बीच में आपका रैंक बन सकता है, ओके। आगे 120 से 129 मार्क्स तक आपका जो है वो 250 से 500 रैंक के बीच में आपका रैंक बन सकता है, ठीक है। 110 से 119 आपका कितना, 500 से 800 बच्चे उसके अंदर रैंक कर सकते हैं, ठीक है। 500 से 800 रैंक तक यहाँ पर आपका आ सकता है। एक्चुअली क्या है, जिस तरीके से आपका नंबर बढ़ता जाएगा, ठीक है, उसके अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट की संख्या बढ़ती चल जाएगी, क्योंकि देखो 150 मार्क्स लाने वाले बहुत कम बच्चे होंगे, लेकिन 140 145 लाने वाले उससे थोड़ा ज्यादा होंगे, ठीक है। 130 से 139 लाने वाले उससे थोड़ा और ज्यादा होंगे, ठीक है। जैसे इस, इसके बीच में 50 स्टूडेंट है, इसके बीच में 50 स्टूडेंट है, इसके बीच में कितना 100 स्टूडेंट है, इसके बीच में कितना हो गया 250 स्टूडेंट हो गया, इसके बीच में कितना 300 स्टूडेंट हो गया, इसके बीच में कितना हो गया 400 स्टूडेंट हो गया, और इसके बीच में काफी ज्यादा हो गया, मतलब कितना 1600 स्टूडेंट हो गया, ठीक है। तो 1600 भी नहीं, इससे भी ज्यादा, ठीक है, 2800 स्टूडेंट। तो एक्चुअली ये जो रेंज बढ़ता है ना, ये डिपेंड करता है कि आप कितना ज्यादा मार्क्स गेन कर रहे हो, ठीक है। अब देखो हंड्रेड, वन, हंड्रेड से लेकर के 109 के बीच में जिस बच्चे का मार्क्स आता है, ठीक है, तो उनको जो रैंक मिलने वाला है वो 800 से लेकर के 1200 के बीच में मिलने वाला है, ठीक है। 109 से लेकर के आपको 100 तक रैंक जो अगर मिलने वाला है तो वो आपका कितना 1200 से लेकर के 4000 के बीच में आपका रैंक बन सकता है, ठीक है।
अगर बच्चे का मार्क्स जो है वो 90 से लेकर के 100 के बीच में है, ठीक है, उस केस में जो है वो 4000 से 8000 के बीच में रैंक बन सकता है, ठीक है। उसके बाद 70 से 90 की अगर हम बात कर लें तो 70 से 90 के अंदर जो आपका रैंक बनने वाला है वो 8000 से 12000 के बीच में रैंक बनने वाला है। 60 से 70 नंबर अगर आप लाते हो तो आपको 12000 से 25000 के बीच में रैंक देखने को मिल जाएगा। 50 से 60 अगर नंबर लाते हो तो आपको 25000 से 50000 के तक आपको रैंक देखने को मिल जाएगा। अगर लेस देन 50 की बात करें, मतलब 50 नंबर भी बच्चा अगर स्कोर नहीं कर रहा है तो उस केस में क्या हो सकता है, 50000 से ऊपर का रैंक बनेगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहली बात ये जो चीज है इस तरीके से हम लोग निकाल चुके हैं, ठीक है, कि देखिए टोटल जो हमारे पास डेटा है, मतलब कि 1.5 लाख स्टूडेंट्स लगभग फिल किए थे फॉर्म को, इसमें देने जो आएंगे वो 1.2 से 1.25 लाख तक बच्चे आए हुए हैं, ठीक है, देने के लिए, ठीक है। तो जो रैंक बनेगा बस इतने ही बच्चों के बीच में बनेगा, ठीक है। अब देखो यहां पर देखो अगर हम बात करें सेफ स्कोर किसके लिए, जैसे अगर हम बात करें आईएम के लिए, ठीक है, तो आईएम के लिए अगर हम बात करेंगे तो जो भी बच्चे जो भी बच्चे अगर 90 प्लस मार्क्स मतलब 100 मार्क्स के आसपास भी अगर आप गेन किए हो, ठीक है, 100 मार्क्स के आसपास अगर आप गेन किए हो तब जाकर के आपको इजीली उसके अंदर क्या मिल सकता है, सीएससी आईटी जैसा ब्रांच आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने 100 से कम किया है तो आप एक्सपेक्टेशन मत रखना कि आपको आईएम जैसा कॉलेज आपको देखने को मिल जाएगा। हेरिटेज का तो हेरिटेज एंड आईएम ये दोनों जैसा कॉलेज आपको देखने को ही नहीं मिलेगा, ठीक है, अगर आप 100 मार्क्स से ऊपर अगर मार्क्स गेन किए हो तो, ठीक है, और उसके अंदर कोर ब्रांचेज आपको मिल सकता है लेकिन नॉन कोर ब्रांचेज आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपने जो भी मार्क्स गेन किया है उसके हिसाब से यहां पर सारा कुछ डिटेल में लिखा गया है, आप देख सकते हो, ठीक है। अब मैं बहुत ही जल्द रैंक वर्सेस कॉलेज वाला भी आपको वीडियो लाने वाला हूं, ठीक है, कि किस रैंक पे कौन सा कॉलेज मिलेगा, किस रैंक पे कौन सा ब्रांच मिलेगा, किस कॉलेज का, ये सारा कुछ लेकर के आने वाला हूं, ठीक है। तो आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगा फटाफट कॉमेंट करके बता देना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड नीचे दिए गए google form को आप फिल कर सकते हो किसी भी एडमिशन क्वेरी के लिए, एंड साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना, व्हाट्सएप ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, और काउंसलिंग के लिए बहुत जल्द ही हम एक लिस्ट आपको प्रिपेयर करके देने वाले हैं, तो उसके लिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो and WhatsApp group Telegram group को ज्वाइन कर लो। चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो एंड मचाते रहो। Bye bye everyone.